सदी के महानायक रह चुके sunny deol ने एक बार फिर दोबारा जब बॉक्स ऑफिस पर पैर जमाए तो उनकी पकड़ इतनी मजबूत थी कि बाकी हीरो हीरोइन उनके आगे ढीले पड़ गए। उनकी सफलता देखकर bollywood जमात से जलन की बू आने लगी। अभी हाल ही में शिल्पा शेट्टी ने sunny deol के साथ फिल्म apne 2 में काम करने से मना कर दिया। हालांकि शिल्पा शेट्टी का ये कहना है कि वो अपनी वेब सीरीज में अभी बिजी हैं, लेकिन फैंस का कहना है कि सनी पाजी की लगातार सक्सेस देखकर कुछ bollywood स्टार्स जलन के कारण उनके साथ काम नहीं करना चाहते हैं। और ये पहली बार नहीं है कि किसी एक्ट्रेस ने sunny deol के साथ काम करने से मना किया हो। ऐसा पहले भी काफी बार हो चुका है कि bollywood की दिग्गज एक्ट्रेस सनी के साथ काम करने से मना कर चुकी हैं। आपको जानकर हैरानी होगी कि गदर में सकीना का किरदार ameesha patel से पहले काजोल को दिया गया था, लेकिन काजोल ने sunny deol के साथ फिल्म करने से मना कर दिया था। इस बात का खुलासा खुद sunny deol ने अपने एक इंटरव्यू में किया था। निर्देशक ने यह भी बताया था कि कुछ लोगों को तो ये लगता था कि हम उनके साथ काम करने के लायक ही नहीं हैं, हम छोटे लोग हैं और वो हमारे साथ काम कैसे कर सकती हैं, इसलिए काजोल ने उनकी फिल्म गदर में काम करने से मना कर दिया था। बाद में वो रोल ameesha patel के पास चला गया और ameesha patel ने इतनी जबरदस्त एक्टिंग की थी कि आज भी गदर का नाम लेते ही ameesha patel और sunny deol की इमेजेस खुद ब खुद आंखों में आ जाती हैं। लेकिन गदर के हिट होने के बाद काजोल को पछतावा तो जरूर हुआ होगा कि इतनी ब्लॉकबस्टर फिल्म उन्होंने आखिर क्यों छोड़ दी। sunny deol के साथ काम करने से मना करने के लिस्ट में श्रीदेवी का नाम भी शामिल है। एक टाइम पर श्रीदेवी ने भी sunny deol के साथ फिल्म करने से मना कर दिया था। इस बात का खुलासा भी खुद sunny deol ने किया था। उन्होंने बताया था कि एक बार मैंने अपनी फिल्म घायल के लिए खुद श्रीदेवी को अप्रोच किया था, उनसे बातचीत की थी, लेकिन उन्होंने फिर भी ये फिल्म करने से इनकार कर दिया था। श्रीदेवी ने sunny deol के साथ सिर्फ वही फिल्में की हैं जिनमें हीरोइन के रोल्स हीरो से ज्यादा बड़े दिखाए गए हों। बाद में श्रीदेवी और sunny deol की फिल्म चालबाज निगाहें आई। इसके बाद राम अवतार में भी इन दोनों को एक साथ देखा गया था, लेकिन इन दोनों ही फिल्मों में श्रीदेवी के रोल sunny deol के रोल से ज्यादा बड़े दिखाए गए थे। इसी तरह अपनी खूबसूरती के लिए फेमस ऐश्वर्या राय ने भी एक समय में sunny deol के साथ काम करने से मना कर दिया था, क्योंकि sunny deol की फिल्मों में हीरो को ज्यादा तवज्जो दी जाती थी और वो ज्यादातर एक्शन फिल्में करना पसंद करते थे, इसलिए ऐश्वर्या राय ने भी उनके साथ काम करने से मना कर दिया था। नाइन्टीज के दौर में लगभग सभी हीरो के साथ काम करने वाले हीरोइन माधुरी दीक्षित भी sunny deol की फिल्मों को रिजेक्ट कर चुकी हैं। वजह थी कि सनी एक्शन की फिल्में कर रहे थे और माधुरी को भी दूसरी फिल्मों में लीड रोल मिल रहे थे। हालांकि इन दोनों को त्रिदेव फिल्म में साथ देखा गया था। कहा जाता है कि सनी के गुस्से की वजह से भी कोई हीरोइन उनके साथ काम नहीं करना चाहती। वहीं सनी के फैंस का मानना है कि sunny deol की एक्टिंग और एक्शन इतने ज्यादा स्मूथ और परफेक्ट होते हैं कि किसी भी हीरोइंस के लिए उनको मैच करना, उनके साथ काम करना एक चैलेंज हो जाता है और कोई हीरोइन उनके साथ काम करते हुए परफेक्टली उन्हें फॉलो भी नहीं कर पाएगी। यही कारण है कि कोई भी हीरोइन उनके साथ काम नहीं करना चाहती, क्योंकि वो काम कर भी नहीं पाएगी।
दोस्तों, आपको हमारा वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं, जिससे हमारी सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे।